AI, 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 generative AI, generative AI, generative AI, AI, S AI, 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 AI. It uses AI to bring AI, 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 AI.
143 times. That was how much the term AI was used in the recently concluded Google I/O. तो ये बात तो श्योर है कि Google यहाँ पर AI पे काफ़ी ज़्यादा इन्वेस्ट कर रहा है। हाय गाइस, मेरा नाम है Kripesh Adwani. यहाँ पर मैं डिजिटल टूल्स और AI के रिलेटेड वीडियोस बनाता रहता हूँ। आज हम लोग बात करने वाले हैं Google के रिसेंटली कंक्लूडेड google io के बारे में। मैं आपको Highlights बताऊंगा क्या-क्या चेंजेस हुए हैं सॉफ्टवेयर साइड में, डिजिटल टूल साइड में, AI साइड में। वो मैं आपको क्विकली यहाँ पर बताऊंगा, बहुत ज़्यादा लंबा नहीं बताऊंगा। लंबा देखना है तो उनका वीडियो है, वो जाके देख लो। मैं शॉर्ट में बताऊंगा एंड किसी किसी पे जो मेरी पर्सनल ओपिनियंस है वो भी मैं आपको बताऊंगा। बिना किसी डिले के स्टार्ट करते जो सबसे पहली अपडेट आ रही है वो है Google Bard से। Google Bard अब आ चुका है। क्या है ये? चैट जीपीटी जैसा है, जैसा चैट जीपीटी है वैसे ही Bard भी है, इंडिया में आ चुका है। तो यू कैन यूज़ इट। और इसमें डार्क थीम, थीम भी है, तो यू कैन यूज़ इट। तो यहाँ पर आप लोग इनपुट लिख दो एंड देन क्लिक सबमिट, और यहाँ पर इंस्टेंट आउटपुट आता है। चैट जीपीटी जैसे वर्ड बाय वर्ड लिखता है, ये आपको इंस्टेंट आउटपुट देगा एक ही बार में सब कुछ। अब बात करते हैं Google वर्कस्पेस के बारे में। इसमें जो सबसे मेजर अपडेट मिलेगा आपको AI के थ्रू वो रहेगा आपके जीमेल पर। जब भी आप लोग रिप्लाई करते हो, like I am very bad at writing mails, professional emails को कैसे लिखना है, I am not good at it. तो अब यहाँ पर आप लोगों के लिए, if you are like me, तो आप लोग यहाँ पर सिर्फ बुलेट पॉइंट्स में डाल सकते हो कि आपको रिप्लाई क्या करना है, एंड देन उस रिप्लाई के बेसिस पर वो पूरा कंटेंट लिख देगा based on the previous emails. तो पहले वो ईमेल को रीड करेगा, आपने बुलेट पॉइंट्स में डाल दिया कि मुझे मैसेज कन्वे करना है, एंड देन उसको प्रोफेशनली लिख के दे देगा। जैसे आपको रिफंड चाहिए टिकट का अपनी पूरी, तो आप लिख सकते हो फुल रिफंड, एंड देन वो आपको पूरा मेल टाइप करके दे देगा। अभी ये चीज़ पॉसिबल है एक एक्सटर्नल एक्सटेंशन के थ्रू। मैं क्विकली बता देता हूँ कि क्या होने वाला है। तो जैसे ये है, किसी ने मुझसे यहाँ पे Nord VPN का सब्सक्रिप्शन मांगा है, मैं इसको बोलूँगा sorry it's not possible for me. तो यहाँ पर मैं यूज़ कर रहा हूँ चैट सोनिक करके एक क्रोम एक्सटेंशन है, Writesonic की तरफ से आता है, उसका मैं डिटेल रिव्यू कर चुका हूँ। Writesonic का वो आपको आई बटन पे मिल जाएगा। तो I just write sorry I can not help and then I click reply. And ये Google का भी ऑफिशियल नहीं है, I am just telling you कि कैसे वर्क करेगा। ठीक है, I appreciate you reaching out for me, how how I regret to inform you that I won't be able to help you this time, but I am afraid process. ठीक है, तो इसमें से आई इफ़ आई वांट मैं यहाँ पे थोड़ा सा कट कर सकता हूँ। एंड ओवरऑल इसने मुझे काफ़ी अच्छा ईमेल लिख के दिया है। अगर यहाँ पर इनपुट इसने ज़्यादा दिया होता तो ये मुझे उस हिसाब से और अच्छा ईमेल लिख के देता। उसी तरीके से जीमेल पर भी ये बाय डिफ़ॉल्ट आ जाएगा, कोई क्रोम एक्सटेंशन यूज़ करने की रिक्वायरमेंट नहीं रहेगी। जो मैं यूज़ कर रहा हूँ वो पेड है। नेक्स्ट यहाँ पर आपको Google साइट्स में अपडेट्स मिल जाएंगे कि आप लोग इमेजेस को, अ, AI के थ्रू बना सकते हो कि जब जैसे यहाँ पर आप लोग प्रॉम्प्ट लिखोगे और आपकी इमेज बन जाएगी। AI इमेजेस क्या होती है उसके ऊपर मैं वीडियो बना चुका हूँ, आपको आई बटन पर मिल जाएगा। एंड मेरे हिसाब से कैनवा में काफ़ी अच्छी तरीके से उन्होंने इंटीग्रेट किया है कैनवा स्लाइड्स पर, तो कैनवा पे प्रेजेंटेशन बनाना ज़्यादा अच्छा रहेगा मेरे हिसाब से अगर AI यूज़ करना है तो। उसका भी मैंने रिसेंटली वीडियो बनाया था, वो भी आपको आई बटन पे मिल जाएगा। कैनवा AI जाके देख लो, काफ़ी अच्छा है, मस्त है।
नेक्स्ट है Google शीट्स पे, ये मुझे काफ़ी अच्छा लगा है। जो भी आपको शीट बनानी है, जैसे यहाँ पर इसने क्या कहा है कि agenda for a one day sales kick off event with session description and status, तो उसने यहाँ पर ये पूरा टेबल बना के दे दिया। सिर्फ आपने कहा कि मुझे एजेंडा बनाना है, इसने टाइम, प्रेजेंटेशन, प्रेजेंटर का जो टॉपिक रहेगा, कितने बजे होगा, ये पूरा टेबल उसने सिर्फ एक सेंटेंस से बना के दे दिया। आपको नहीं दिमाग लगाना है कि कौन कौन से आपको कॉलम चाहिए, ये आपको एक सिर्फ एक सिंगल लाइन पे बहुत अच्छा टेबल बना के दे देगा। मेरे हिसाब से ये कुछ नई चीज़ मुझे मिली है, ये मैंने बहुत सारी जगह पर अभी नहीं देखा है एंड काफ़ी अच्छे तरीके से इंप्लीमेंट किया है इसको Google शीट पे एट प्रेजेंट मुझे ऐसा लग रहा है। Then AI में आपको Google मीट पे एक फालतू सी चीज़ मिल रही है, बैकग्राउंड चेंज कर सकते हो। ये क्या AI है, फालतू है। नेक्स्ट Google डॉक्स पर भी AI आ चुका है। यहाँ पर यू कैन जस्ट राइट कि आपको क्या लिखना है, जैसे हेल्प मी राइट, तो यहाँ पर मैं लिख दूंगा job post for a regional sales rep and then ये पूरा यहाँ पर जॉब पोस्ट आपको बना देगा। तो बेसिकली चैट जीपीटी को इन्होंने ला के रख दिया है Google डॉक्स के अंदर। इसका जो एक फ़ायदा मुझे अभी दिख रहा है कि यहाँ पर ये जो फॉर्मेटिंग है वो थोड़ी अच्छी तरीके से हो जाएगी। इसके बाद Google मैप्स पर एक अपडेट आई है, यहाँ पर आपको एक इमर्सिव व्यू मिल जाएगा। ये लोग इसको इमर्सिव बोल रहे हैं, बेसिकली एक थ्री डी व्यू टाइप का है, तो ठीक है, लेकिन अभी आप बहुत सारे लोगों को इसका एक्सेस नहीं मिलेगा, सिर्फ न्यूयॉर्क, यूके, लंदन ऐसी सिटीज़ में है। For most places it is not available as of now, तो मैं इसके बारे में ज़्यादा बताऊंगा नहीं। दिखने में अच्छा लग रहा है, गेम जैसा है, गेम जैसा अपना सिटी का ओवरव्यू मिल जाएगा, दैट्स इट। जो बड़ी मेजर अपडेट आई है अगली, वो है Google की सर्च से। अब यहाँ पर जनरेटिव AI आ चुका है। Bard अलग है, जनरेटिव AI अलग है, जनरेटिव सर्च अलग है। यहाँ पर क्या होगा, जो भी आप लोग सर्च क्वेरी डालोगे उसके नीचे जो पहले आंसर आएगा वो आएगा यहाँ पर AI का। ये जो आंसर लिखा है, जैसे ये जो भी क्वेश्चन पूछा है तो AI यहाँ पर उसका एक आंसर देगा एंड then साथ में आपको ये बताएगा कि कौन कौन से रिसोर्सेज से उसने उठाया है। जैसे तीन चार आर्टिकल्स है बेस्ट, उसने ये उठा के यहाँ पर आपको आंसर दिया है। तो जो भी बेस्ट कंटेंट रहेगा वहाँ से वो आपको एक समरी करके ये उसका एक आपको आंसर मिल जाएगा। एंड जो सर्च रिजल्ट्स आते हैं हमारे वो नीचे रहेंगे और इसके ऊपर आपको एड्स देखने को मिलेंगे। सो, कुछ इस तरीके से यहाँ पर ये वर्क करेगा जनरेटिव AI एंड then उसके नीचे सारे जो भी रिजल्ट्स रहेंगे वो उसके नीचे आएंगे और जो भी हमारी क्वेरीज रहेगी वो आपको यहाँ पर राइट हैंड साइड पे दिखेगी। और अगर आपको और भी सोर्सेज देखनी है तो जैसे ही आप लोग इस बटन पे क्लिक करोगे then you will get then you will get these informations कि ये इन सारे आर्टिकल से लिया गया है, उसके बाद ही AI ने यहाँ पर बताया है। तो एक ये सोशल प्रूफ भी आपको मिल जाएगा कि ठीक है AI कहाँ से वो इन्फॉर्मेशन ले रही है, तो आप उसको ट्रेस कर पाओगे कि यार ये सही है कि गलत है। अब यहाँ पर इन्होंने एक और एग्जांपल बताया था, for example if you are if you are looking for a bike जो अपहिल जा सके एंड आपने उसके लिए क्वेरी डाली, तो ये कुछ इस तरीके से उसका रिजल्ट देगा। एंड उस पर पहले आपको ये बताया कि कौन कौन से फैक्टर्स हैं जिसके बेसिस पर आपको ये बाइक लेनी चाहिए, जैसे डिज़ाइन, बैटरी, सस्पेंशन।
एंड देन नीचे आपको लिस्ट दे देगा, लिस्ट में उसकी इमेजेस, उसमें प्राइस क्या है, उसकी इंफॉर्मेशन, वो सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी। सर्च रिजल्ट्स में आपको एक कॉन्वर्सेशन कैपेबिलिटीज़ भी मिल जाएगी, जैसे यहाँ से आप लोग पूछ सकते हो कि ई बाइक्स रेड कलर में चाहिए आपको, तो उसी सर्च रिजल्ट में जहाँ पर हमने पहले पूछा था कि मुझे अपहिल के लिए बाइक चाहिए, उसी में ही आपको रेड कलर में यहाँ पर बाइक बता देगा। एसईओ पर इसका काफ़ी मेजर इंपैक्ट पड़ने वाला है। मैं एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा, if you guys are interested do let me know in the comment section below कि वीडियो चाहिए, तो I will try to make a separate video. Now big question is कि अब इस पर साइन अप कैसे करें, इसको ट्राई कैसे करें। तो Bard तो अब ऑनलाइन है, you can check out Bard, लेकिन वर्क स्पेस और जो जीमेल है, Google शीट्स है, वो अभी फ़िलहाल सिर्फ सिलेक्टेड कंट्रीज़ में है और बीटा में है। वेट लिस्ट आपको ज्वाइन करनी पड़ेगी। ये सिर्फ अभी यूएस में है, तो if you live outside of US तो अभी आप इसको एक्सेस नहीं कर सकते हो, वर्क स्पेस को भी एक्सेस नहीं कर सकते हो, और जो search engine है जो अभी मैंने बताया जनरेटिव AI वाला, उसको भी आप लोग एक्सेस नहीं कर सकते हो। लेकिन you can sign up for wait list by changing your IP address. US का VPN use कर लो, मतलब कोई भी फ्री VPN यूज़ कर लो। उसके लिए अगेन मैंने वीडियो बनाया है, आई बटन पे मिल जाएगा, उस पर जाके यूएस कंट्री सेट कर लो and then go to this go to this page, link मैं दे दूंगा, एंड देन यहाँ पे वेट लिस्ट पे आप लोग साइन अप कर लो, तो जब भी वो आएगा आपको नोटिफिकेशन आ जाएगा एंड VPN के थ्रू आप लोग यूज़ कर सकते हो फॉर यूएस। ओवरऑल मैं अपने ओपिनियंस की बात करूँ तो Google is now playing catch up, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें अब आ चुकी है। जो इन्होंने जो मेजॉरिटी चीज़ें बताई है Google वर्क स्पेस में, वो कैनवा ऑलरेडी कर रहा है, चैट जीपीटी ऑलरेडी कर रहा है, तो बहुत सारी चीज़ें ऑलरेडी हो रही हैं दूसरे दूसरे तरीक़ों से। I think Google is a bit late in the party, लेकिन क्योंकि Google कर रहा है तो मेरी एक्सपेक्टेशन ज़्यादा है कि जो दूसरे लोग कर रहे हैं उससे थोड़ा बेटर होगा। और जो जनरेटिव AI आया है, it's going to change the SEO game for a lot of queries. Do let me know आप लोगों की क्या ओपिनियन है, क्या लगता है इन अपडेट्स के बारे में in the comment section below, and I will see you guys in the next one. Video अच्छा लगा तो थम्स अप दे देना and see you in the next one. Good bye.